हेलो एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम महान लेखक vishnu prabhakar के जीवन परिचय के बारे में जानते हैं। vishnu prabhakar का जन्म 21 जून 1912 को उत्तर प्रदेश स्थित मुजफ्फरपुर के एक गांव में हुआ था। इनके पिता दुर्गा प्रसाद एक धार्मिक व्यक्ति थे। vishnu prabhakar की माता एक शिक्षित महिला थी जिन्होंने अपने दौर में हो रही कुरीति पर्दा प्रथा का घोर विरोध किया था। vishnu prabhakar की शुरुआती शिक्षा मीरापुर में हुई थी। वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में उन्होंने मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण की। मैट्रिक पूरी होने के बाद नौकरी करते हुए पंजाब यूनिवर्सिटी से उन्होंने कई परीक्षाएं पास की, जिनमें प्रमुख भूषण, प्रभाकर, प्राज्ञ और विशारद थी। उनके घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं थी, यही कारण था कि उन्हें काफ़ी कठिनाइयों और समस्याओं का सामना करना पड़ा था। अपनी घर की परेशानियों और जिम्मेदारियों के बोझ से उन्होंने स्वयं को मजबूत बना लिया। vishnu prabhakar ने चतुर्थ श्रेणी की एक सरकारी नौकरी प्राप्त की। इस नौकरी के जरिए उन्हें मात्र अठारह रुपये प्रतिमाह का वेतन प्राप्त होता था, जिससे ही वो अपना गुजर बसर करते थे। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के नायक महात्मा गांधी के जीवन आदर्शों से प्रेरित होने के कारण उनका रुझान कांग्रेस की तरफ हो गया। वे स्वतंत्रता आंदोलन से भी जुड़े। वर्ष उन्नीस सौ इकतीस में हिंदी मिलाप पत्रिका में उनका पहला लेख छपा था। शरतचंद्र की जीवनी पर आधारित उनकी रचना आवारा मसीहा के लिए उनको कई सम्मान मिले। वे शरतचंद्र को जानने के लिए लगभग उन सभी जगहों पर गए जहां से शरतचंद्र का जुड़ाव था। उन्होंने बांग्ला भाषा भी सीखी और जब यह जीवनी छपी तो साहित्य में vishnu prabhakar की धूम मच गई। अनेक साहित्य लिखने के बावजूद भी लोग उन्हें आवारा मसीहा के लिए ही सबसे ज़्यादा पहचानते थे। vishnu prabhakar रेडियो, दूरदर्शन, पत्र पत्रिकाओं तथा प्रकाशन संबंधी मीडिया के विविध क्षेत्रों में पर्याप्त लोकप्रिय रहे। vishnu prabhakar द्वारा लिखी गई रचना पहाड़ चढ़े गजनंदलाल और दक्कन गए गजनंदलाल एकदम निराली है। इन्हें पढ़ते हुए आप हंसते हंसते लोटपोट हो जाओगे। इससे साबित होता है कि vishnu prabhakar हर विधा के लेखक थे। vishnu prabhakar का देहांत 11 अप्रैल 2009 को छियानवे वर्ष की आयु में नई दिल्ली में हुआ था। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया।